नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं नई नर्सिंग वैकेंसी की। तो वीडियो को शुरू से एंड तक जरूर देखें ताकि कोई भी डिटेल है वो आपसे मिस ना हो। वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट कर ज़रूर बताएं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो वैकेंसी निकली है ये एनएचएम के द्वारा वैकेंसी है, तो कॉन्ट्रैक्ट बेस के होने वाले नीलगिरी के द्वारा ये वैकेंसी निकली हुई है। लास्ट डेट इसकी 10 जुलाई 2023 रहने वाली है। पोस्टों की बात कर लेते हैं। ऑडियोलॉजिस्ट की एक पोस्ट है, ऑडियोमेट्रिक असिस्टेंट की एक पोस्ट है, स्पीच थेरेपिस्ट की एक पोस्ट है, फिजियोथेरेपिस्ट की दो पोस्टें हैं। रिलेवेंट डिग्री यहाँ पर देख सकते हैं, पर मंथ पेमेंट भी यहाँ पर दे रखी है। उसके बाद ऑडियोलॉजिस्ट स्पीच थेरेपिस्ट की एक पोस्ट है, ऑप्टोमेट्रिस्ट की एक पोस्ट है, लैब टेक्नीशियन की पांच पोस्ट हैं। इसके लिए डीएमएलटी का कोर्स किया होना चाहिए। तेरह हज़ार रुपये पर मंथ आपको पेमेंट मिल जाएगी। डेंटल टेक्नीशियन की एक पोस्ट है, मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर की तीन पोस्ट हैं, ओटी असिस्टेंट की दो पोस्ट हैं, सिक्योरिटी वर्कर की भी एक पोस्ट है, हॉस्पिटल अटेंडेंट्स की एक पोस्ट है। सबकी क्वालिफिकेशन आप सामने देख सकते हैं। मल्टीपर्पज़ हॉस्पिटल वर्कर की दो पोस्टें हैं, H M I S I T coordinator की एक पोस्ट है, साइकियाट्रिक नर्स की एक पोस्ट है। इसके लिए nursing qualification adopted in government medical institution with specialised training of six month in identified institutions preferred. ये जो इसके रिलेवेंट फील्ड के अंदर जो छः महीने का नर्सिंग कोर्स होता है, आइडेंटिफाइड कोर्स, वो किया हुआ होना चाहिए। दस हज़ार रुपये पर मंथ आपको पेमेंट मिल जाएंगे। न्यूट्रिशन काउंसलर की एक पोस्ट है, कुक कम केयर टेकर की एक पोस्ट है, मल्टीपर्पज़ हॉस्पिटल वर्कर की एक पोस्ट है, ड्राइवर एमएमयू की एक पोस्ट है। रिलेवेंट जो सैलरी वो सामने दे रखी है, ये क्वालिफिकेशन दे रखी है। ये Notification की जो लोकल लैंग्वेज के अंदर जारी हुआ है, फिर भी यहाँ पर देख सकते हैं ये इनकी मेल आईडी दे रखी है। थोड़ा सा इंग्लिश में ट्रांसलेशन इसका दिखा देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं audiologist, audiometric assistant, speech therapist, physiotherapist, audiologist, speech therapist, optometrist, lab technician, dental technician, multipurpose health worker, OT assistant, security worker, hospital attendant की, मल्टीपर्पज़ हॉस्पिटल वर्कर की, H M I S I T coordinator की सारी पोस्टें आप देख सकते हैं। अप्लाई किस प्रकार करना है और एज क्राइटेरिया क्या रहेगा वो देख सकते हैं। तो एज आपके 45 साल से कम होनी चाहिए। आपका सिलेक्शन इंटरव्यू के आधार पे होगा। पर मंथ जो पेमेंट हम बात कर चुके हैं पाँच हज़ार से लेकर बीस हज़ार के बीच में आपको मिलने वाली है। तो अप्लाई करने के लिए डीएचएस की ऑफिशियल डीएचएस नीलगिरी की ऑफिस जो साइट है उस पर जाना है आपको। वहाँ पे Notification को वेरीफाई करना है कि आप एलिजिबल हैं या नहीं। वहाँ से अपना जो फॉर्म है वो एक बार डाउनलोड कर लेना है, उसको पूर्ण रूप से फिलअप करना है। उसके साथ में जितने भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स उनकी सेल्फ अटेस्टेड एक फ़ोटोकॉपी है, उसकी पीडीएफ बनाकर आपको इस मेल आईडी पर सेंड कर देनी है और ये सेंड करनी है आपको 10 जुलाई 2023 से पहले पहले।
तो कुछ नहीं करना, आपको फॉर्म डाउनलोड करना है, उसको पूर्ण रूप से फिलअप करना है और जितने भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स उनकी एक पीडीएफ बना लेनी है। कैम स्कैनर से पीडीएफ बन जाएगी आराम से, वो पीडीएफ बनाकर उसको सेंड कर देना आपको ये जो मेल आईडी, इस मेल आईडी पर, तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से आप पाँच दस मिनट के अंदर फॉर्म ही अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर सेंड कर सकते हैं। उसके बाद शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स को यहाँ पर बुला लिया जाएगा और वो इंटरव्यू होगा और उसके आधार पर सिलेक्शन होने वाला है। तो काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है, ज़रूर अप्लाई कीजिए। जो एलिजिबल हैं और जो इच्छुक हैं अप्लाई करने के लिए, उनके लिए बढ़िया मौका है। और कुछ अन्य जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर इसके ऑफिशियल साइट पे भी आप चेक कर सकते हैं। और ये जो पीडीएफ है आप हमारे Telegram चैनल या WhatsApp Group से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करवा दी है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतनी ही बात करेंगे। मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई भर्ती एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।